Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा छोटी बुनाई में डिज़ाइन लेके आई हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन बनाना। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें थ्री के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने चौदह फंदे लिए हुए हैं। थ्री के multiple twelve plus two, fourteen फंदे यहाँ निडल पे मेरे हैं। ये डिज़ाइन हमारा चार लाइनों का है, लेकिन आठ लाइनों में बन के कंप्लीट होगा। तो स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन के फर्स्ट रो सीधी साइड। सबसे पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और आगे के सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। यहाँ पे डिज़ाइन की फर्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की सेकंड रो। पहले फंदों को पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे क्योंकि हमारी उल्टी साइड है। धागे को पीछे करेंगे और पूरी रो को हमने सीधा सीधा बुनना है। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, एज इज हमारे बिल्कुल नीट एंड क्लीन बन के आते हैं। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिज़ाइन की थर्ड रो। बहुत ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। सबसे पहले एज के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब यहाँ से तीन फंदों में हमने डिज़ाइन बनाना है। अब यहाँ से डिज़ाइन के फंदे हमारे शुरू हो रहे हैं। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे। अभी इन फंदों को निकालना नहीं है। यहाँ पे हमने तीन फंदे बनाने हैं। धागे को ऐसे लपेटेंगे और फिर से इन्हीं दो फंदों को हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। बाद में दो फंदों को ऐसे निकाल देंगे। यहाँ पे हमारे दो फंदे से तीन फंदे बन गए हैं और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं तीन फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। फिर से रिपीट कर रहे हैं। दो फंदों को एक साथ हम ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे एक फंदा आ गया हमारा। धागे को ऐसे लपेटेंगे, दो फंदे हो गए। फिर से इन्हीं दो फंदों को बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए हैं। बाद में दो फंदों को ऐसे निकाल देंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बुनना है। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे, यार्न ओवर करेंगे, फिर से इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, दो फंदों को एक साथ हम ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। ये हमारा एक फंदा आ गया है। धागे को ऐसे लपेटेंगे, दो फंदे हो गए। फिर से इन्हीं दो फंदों को हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए हैं। बाद में दो फंदों को ऐसे निकाल देंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और लास्ट में एज के फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे।
तो यहाँ पे थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की फोर्थ रो। पहले फंदे को पलवाई स्लिप कर लेंगे। अब यहाँ से डिज़ाइन के फंदे हमारे शुरू हो रहे हैं। एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। जो हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे, यहाँ पे एक फंदा हमारा एक्स्ट्रा है, उसको हमने यहाँ पे घटाना है। शुरू के दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। यहाँ पे हमारा गैप दिखाई दे रहा है। तो जो फंदा हमने एक्स्ट्रा बनाया था, इस फंदे को और ये वाले फंदे को, दोनों फंदों को हम एक साथ दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, जो हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे, एक फंदा यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा है, उसको हमने यहाँ पे घटाना है। शुरू के दो फंदे हैं, उनको हम एक एक करके उल्टा बुन लेंगे। ये जो हमारा एक्स्ट्रा फंदा बना है, बीच में हमारा गैप आ रहा है, तो हमने क्या करना है, इस फंदे को और इस फंदे को, दोनों फंदों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। अब फंदे हमारे यहाँ पे घट गया है। फिर से हम दो फंदों को उल्टा बुनेंगे, इस फंदे को और इस वाले फंदे को, दोनों फंदों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, दो फंदों को हमने उल्टा बुनना है। लास्ट में दो फंदे हमारे बचे हैं। अब हम दोनों फंदों को एक साथ दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। तो यहाँ पे फोर्थ रो बन के कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आधा डिजाइन बन के कंप्लीट हो गया है। ये हमारे डिजाइन की फिफ्थ रो है। डिजाइन की फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बनाना है। पहले फंदों को स्लिप कर लेंगे और सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। यहाँ पे डिजाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की सिक्स रो। डिजाइन की सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरह बनाना है। पहले फंदे को पलवाई स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे और सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। अब आते हैं सीधी साइड में डिजाइन की सेवन्थ रो। अब इस रो को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, डिजाइन की सेवन्थ रो को हमने थर्ड रो की तरह बनाना है, पर स्टार्टिंग बहुत ध्यान से देखिएगा, स्टार्टिंग में थोड़ा चेंज होगा। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप करेंगे। डिजाइन की थर्ड रो में हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे। अब हमने क्या करना है, सेवन्थ रो में अब एक और फंदा हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से डिजाइन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। यहाँ पे हमने तीन फंदे बनाने हैं। एक फंदा यहाँ पे हमारा बन गया है। धागे को ऐसे लपेटेंगे और फिर से इन्हीं दो फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। बाद में दो फंदों को ऐसे निकाल देंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे।
फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, फिर से हमने दो फंदों का एक करना है। एक निशानी ये भी रखिएगा जिससे आपका डिज़ाइन बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। एक डिज़ाइन हमारा ये है और एक डिज़ाइन हमारा ये है। एक फंदा हमने इस डिज़ाइन का लेना है और एक फंदा हमने इस डिज़ाइन का लेना है। देखिएगा दोनों फंदों को हम एक साथ ऐसे लेंगे। अब जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं ये दो डिज़ाइन के बीच में बनेगा। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों को एक साथ सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे एक फंदा बन गया है, धागे को ऐसे लपेटेंगे, फिर से इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। बाद में दो फंदों को ऐसे निकाल देंगे, फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर से हमने दो फंदों को एक साथ ऐसे लेना है, पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। धागे को ऐसे लपेटेंगे, फिर से इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे पीछे की तरफ से। फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। धागे को ऐसे लपेटेंगे, फिर से इन्हीं दो फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे और लास्ट में एक फंदा बचा है, इसको हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे डिजाइन की सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की एट्थ रो। पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे। अब यहाँ से डिजाइन के फंदे हमारे शुरू हो रहे हैं। जो हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे, इसमें से क्या करना है, हमने पहले दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, एक दो। उसके बाद इस फंदे को और इस फंदे को, दोनों फंदों को एक साथ हमने ऐसे लेना है और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से हमने दो फंदे उल्टे बुनने हैं, एक दो। फिर दो फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। फिर से दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक दो। फिर इस फंदे को और इस फंदे को दोनों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। लास्ट में एक फंदा हमारा बचा है, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डिजाइन की एट्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। इसके साथ ही आठ लाइनों में डिजाइन भी बन के हमारा ओवर हो गया है। आगे आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। जब आप इन आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाएंगे तो डिजाइन बन के कुछ इस तरह से नजर आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान डिजाइन है। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। फ्रेंड्स इस पैटर्न को आप बच्चों के स्वेटर में, कार्डिगन में, कोटी में, जैकेट में, जेंट्स स्वेटर में कहीं भी डालिएगा, बन के बहुत ही सुंदर नजर आता है। तो फ्रेंड्स आप भी अपने मनचाहे कलर लेकर के इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का डिज़ाइन आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।